अस्सलाम वालेकुम everyone, hope you are all doing well. So आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे split ends के हवाले से, how to cut split ends at home. So channel पर अगर आप लोग न्यू हैं तो जल्दी से फटाफट सब्सक्राइब कर लें और हाँ, मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करें, आईडी नीचे मेंशन है, सो जल्दी से जाकर वहाँ फॉलो करें। ठीक है, वीडियो को लंबा करने से पहले चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, स्प्लिट एंड कट करने से पहले आप सबको एक बात बताऊं कि बालों को सबसे पहले अच्छे से ब्रश करें। उसके बाद आप सबने ऐसे अच्छे से बालों को छोटे छोटे सेक्शन में डिवाइड कर देना है और बालों को एक एक दो दो थोड़े थोड़े बाल लेकर आपने उसको इस तरह कर लेना है ताकि आप बाल स्प्लिट एंड अच्छे से कट हो जाएं। उसके बाद आपने बालों को ऊपर जब ऐसे आप वल दे चुके होंगे, फिर आपने बालों को ऊपर की तरफ करना है। जो छोटे छोटे split ends होंगे वो ऊपर की तरफ आ जाएंगे। फिर आपने एक लेनी है कैंची, कैंची की मदद से आप ये कट कर करें। पहले नीचे से करना शुरू करें, फिर ऊपर की तरफ आते जाएं। आपको देखना है कि आपके आप देख कर करें split ends, ताकि आपके जितने भी split ends हैं वो जल्दी से जल्दी ख़त्म हों। आपने मंथ में ये प्रोसेस दिन में मंथ में वीक में भी कर सकते हैं। मंथ में अगर आपको बहुत ज़्यादा है तो आप करें। वैसे मैं महीने बाद करती हूँ जब भी मेरे स्प्लिट एंड बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। और नीचे से आपने इस तरह ये जो split ends हैं उनको कट कर लेना है और बालों के पूरी जो लेंथ है इसको इस तरह आपने split ends को ख़त्म करना है। ये स्प्लिट एंड जल्दी ख़त्म हो जाते हैं। अगर आप महीने में दो दफ़ा करेंगे तो आपके स्प्लिट एंड बहुत ज़्यादा जल्दी ख़त्म होना शुरू हो जाएंगे। इसके अलावा आप कंडीशनर का भी इस्तेमाल करें ताकि आपके स्प्लिट एंड ख़त्म हो जाएं, split ends नज़र ना आए। लिटरली जब मैं कॉलेज में पढ़ती थी तो मेरी फ्रेंड्स कंडीशनर लगा कर आती थी, लेकिन उनके split ends भी थे, लेकिन कंडीशनर से इतना स्मूथली बाल हो जाते हैं कि आपको तो मुँहे बाल भी नज़र नहीं आते। तो इसीलिए मैं आप सबको बोलती हूँ कि आप लोग कंडीशनर भी किया करें, लेकिन split ends को भी कट किया करें। स्प्लिट एंड कट करने से आपके बालों की लुक बहुत ही प्यारी नज़र आएगी। इसी तरह जैसे मैंने एक बाल एक थोड़े से बालों के सेक्शन को कर लिया है, इसी तरह बाकी बालों के सेक्शन को आपने अच्छे से कर लेना है। अब ये मेरे बाल हो चुके हैं। अब मैं इसको ऊपर कैंचा लगा देती हूँ और इसको साइड पे कर देती हूँ। हम दूसरे बालों को भी सेम टू सेम इस तरह आपने पहले ब्रश करने के बाद आपने सेम टू सेम ऐसे ही करना है ताकि आपको इजीली आप अपने split ends निकाल सकते हैं। पार्लर्स में जाने से बेहतर है कि आप घर में 10 मिनट के अंदर अंदर आप ये split ends निकाल सकते हैं। सो, वैसे तो काफ़ी ज़्यादा हेयर मास्क वगैरह भी हैं, लेकिन अगर आप शैम्पू भी करें तब भी वहाँ पर लिखा होता है कि split ends के लिए काफ़ी अच्छे हैं, split ends को ख़त्म करते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता, कोई शैम्पू ऐसा नहीं करता जब तक आप ऐसे कट ना करें और उसके बाद कंडीशनर ना करें शैम्पू के बाद, आपके बालों में से split ends नहीं ख़त्म होंगे।
और ज़्यादा से ज़्यादा ऑयलिंग भी करें ताकि आपके बाल भी हेल्दी हों, शाइनी हों। जब आपके बाल हेल्दी शाइनी होंगे तो आपको स्प्लिट एंड भी कम हो जाएंगे, ठीक है। मंथ में ये प्रोसेस आप मंथ में दो बार भी कर सकते हैं या मंथ में एक बार। और नीचे से हमेशा से थोड़े थोड़े बाल भी कट करें ताकि आपके बालों के जो एंड वाले split ends हैं, जो रफ़ हो जाते हैं बाल, वो भी हमेशा की तरह ख़त्म हो जाएं, ठीक है। आपने इसी तरह सारे बालों को सेक्शन में डिवाइड करने के बाद एक एक करके आपने थोड़े थोड़े split ends को ख़त्म करना है। बहुत इजी और सिंपल वे है और आप इजीली कर सकते हैं। किसी के भी बालों के करें, आपकी सिस्टर है, आपकी मदर हैं, जिसके भी split ends आपको लगते हैं। वैसे पहले पहले मैं जब अपने बाल देखती थी तो मैं अपने हाथों से ही उनको करती थी उतारने की। split ends वो होते हैं ना थोड़े से, खुद ही खींच के उतार दो split ends को वो। लेकिन मेरी फ्रेंड ने बोला कि ऐसे करने से तुम्हारे जो split ends हैं वो और ज़्यादा हो जाएंगे। तो तुम्हें जो वो करती थी ना मेरी फ्रेंड, मैंने उसे देखा, उसके बाल इतने प्यारे हैं और इतने लंबे बाल हो चुके हैं माशाल्लाह से, और split ends एक भी नहीं है, एक भी उसका split ends नहीं है। बाल घुटनों तक पड़ते हैं, इस कमर तक पड़ते हैं, बहुत ही प्यारे बाल हैं। मैं उसको हमेशा फॉलो करती हूँ कि वो क्या क्या करती है, लेकिन उसके बाल बहुत ज़्यादा प्यारे हो चुके हैं, ठीक है। तो वो भी इसी तरह split ends cut करवाती है जब भी उसके हो जाते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता उसकी कोई भी split ends है। तो मैं उसे जानती हूँ तो बहुत ही अच्छे उसके बाल हैं। तो वो ये स्टेप्स फॉलो करती है जिसे मैंने भी देखा और मुझे भी बहुत अच्छा लगा। तो मैंने ट्राई करना शुरू किया तो मेरे भी बाल बहुत शाइनी सिल्की हो रहे हैं और स्मूथली और ग्रो भी कर रहे हैं। सो ये बहुत अच्छी ट्रिक है। अगर आप लोग आप लोग पार्लर्स में जाकर इतने इतने पैसे देकर कर रही हैं तो आप घर पर दस मिनट के अंदर फ्री में कर सकती हैं विदाउट एनी एनी चार्जेस। इसी तरह बाकी सब बालों को भी आपने इसी तरह करना है ताकि आपके सारे split ends ख़त्म हो जाए। उसके अलावा कटिंग भी होती है, कटिंग भी एंड से बाल भी कटें तब भी split ends ख़त्म होते हैं। तो आप अगर बाल नहीं काट सकती, जैसे कि कुछ लड़कियां बहुत ज़्यादा पॉजेसिव होती हैं कि हमें अपने बाल नहीं कटवाने, तो आप बस इसी तरह बालों को ऐसे करके छोटे छोटे जो split ends हैं उसको ख़त्म कर सकते हैं घर पे बैठ कर, ठीक है। तो बहुत इजी सिंपल स्टेप्स हैं जो आप फॉलो करेंगे तो आपके split ends सारे ख़त्म हो जाएंगे। और हाँ, आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरे बाल कैसे लगे। उम्मीद करती हूँ पसंद आए होंगे, ठीक है। तो मेरे बाल थोड़े से शाइनी भी हैं, सिल्की भी हैं और रफ़ भी हैं। तो इसके लिए मैं कुछ कर रही हूँ, जल्द ही वीडियोस में, आने वाली वीडियोस में ज़रूर आप सबके लिए कुछ लाऊंगी कि बालों को लंबा खूबसूरत शाइनी कैसे बना सकते हैं। सो मेरे चैनल पर बने रहिए और वीडियोस को लाइक शेयर एंड कमेंट करना मत भूलिएगा, ठीक है। आपने सारे प्रोसेस सेम करने हैं ताकि आपके split ends ख़त्म हो जाए। सो गाइज़, उम्मीद करती हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर एंड कमेंट करना मत भूलिएगा। और हाँ, मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करें ताकि मैं आप आप मेरी स्टोरीज़ देखें। मैं डेली डेली की डेली स्टोरीज़ लगाती हूँ इंस्टाग्राम पर, बहुत अच्छी होती हैं, लोगों को पसंद आती हैं। सो उम्मीद है आपको ये वाली वीडियो भी पसंद आई होगी। तो हंड्रेड लाइक्स का टारगेट मैंने आज रखा है, तो कंप्लीट करवा दें प्लीज़।